Hey fam, what's up? आप कुछ दिनों से मेरे बारे में काफी सारी news देख रहे होगे, काफी सारी information भी देख रहे होगे, especially वो दो वीडियो के बारे में जो काफी लोग फैला रहे हैं, काफी सारी website पर, social media पर दिखा रहे हैं, तो मैं इसके बारे में आप से personally एक बार बात करना चाह रहा था, मैं आप से ये कहना चाहूंगा, कि ये जो दो वीडियो के बारे में लोग बाते कर रहे हैं, मैं आपको बताऊंगा कि ये वीडियो बनाई कैसे गई थी, सबसे पहली वीडियो, मैं कुछ जरूरी सामान लेने मेरे घर के नीचे गया था तब ही देखा कि एक वीडियो बहुत ट्रेंड हो रही है और मैंने वो वीडियो बना दी अब लोग कह रहे हैं कि मैंने वो वीडियो इसलिए बनाया ताकि मैं लोगों कह सकूँ कि आप भी अपने घर से बहाँ निकलिए जबकि यह बिल्कुल सही नहीं है अगर आप उस वीडियो के हैश्टैक देखते हैं तो बहुत ही क्लियर बता रहा है जैसे कि आपके साइट में दिख रहा है अपने घर में रहें अब यह वीडियो को मैंने डाउन क्यों किया नॉर्मली जब मैं एक वीडियो बनाता हूँ मेरे फैम इतने अच्छे है मुझे बता देते हैं कमेंट के जरीए कि वीडियो अच्छा बना है या बुरा बना है तो जैसे ये वीडियो बना था इस पे तो मुझे कोई खराब कमेंट्स आई ही नहीं पर एक लॉयर है जो इस अपॉर्चुनिटी का यूज करके मेरे बारे में काफी बुरा-बला लोगों से कह रहे थे सोशल मीटिया पे और तभी मुझे ऐसा लगा इस वीडियो के जरीए वह लोगों को गुम्रा कर रहे हैं मुझे ये वीडियो हटा दीनी चाहिए तभी मैंने जाधा confusion create नहीं होने दिया और मैंने उस वीडियो को हटा दिया दूसरी वीडियो के बारे में जो लोग बात कर रहे हैं एक्चली वीडियो तो लॉक्डाउन के बहुत पहले बनाई गई थी और आप इस वीडियो पे डेट भी देख सकते हैं हमने शूट कप किया तो यह बिल्कुल गलत इंफरमेशन है कि हम घर से भाहर निकल के वीडियो बना रहे थे मैं आप सब को फिर से बताना चाहूँगा कि मैं अब भी घर पर ही अब तीसरी चीज़ मैं क्यों यह लोगों कहूँगा कि आप अपने घर से भाहर निकलिए इन फैक मैं पर्सनली बहुत सारी वीडियो बना रहा हूँ अपने फैम के लिए देखने वालों के लिए जिससे उन लोगों को यह बता सकूँ कि करोना से कैसे बचे है अगर आप मेरी टाइम लाइंग्स देखते हैं तो उसमें आप यह सारी वीडियो भी देखे होंगे कि मैं हल्प करने की कोशिश कर रहा हूँ अपने सोचल मीडिया के जरिए और जाद से जादा मेसेश फैलानी की कोशिश कर रहा हूँ कि करोना से सेफ कैसे रहे जब हमारे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी ने लॉकडाउन का अनॉंसमेंट किया था तब ही मैंने उस दिन ये न्यूज हैंडल पर शैर कर दिया था और अपने फैम तक का पहुचाया भी था अब नहीं बात के मेरे बारे में बुरी बाते क्यों हो रही है तो ये एक लॉयर जनाब है जब हमारा एक प्रॉब्लम हुआ था तब मैंने उनके बारे में सुना था मैं कभी उनसे परस्नली मिला ही नहीं पर ये हमारे टीम के लिए केस लड़ने की कोशिश कर रहे थे तब ही ऐसा कुछ हुआ हमें उनके बारे में कुछ ऐसी बाते पता चली जो हमें बिल्कुल पसंद नहीं और हमने एक नया लॉयर अपॉइंट किये जो काफी सीनियर थे जिन्होंने हमारा केस हाई कोट में लड़े और उसका काफी फेवरेबल जज्जमेंट भी आया हमारे लिए आप अगर ये इमेल को देखते हैं जो हम सबने मिलके लॉयर को भेजा था कि आप हमारा केस मत लड़िए फिर भी वो उस दिन कोट आये हम किसी को कोट आने से कैसे रोख सकते हैं तो इस बात पर ये जो लॉयर थे काफी खफा हो गए और मैं आपको ये भी दिखाना चाहूंगा कि इन्होंने मीडिया में ये भी बोला था कि वो हमसे बहुत खफा है वाह ऐसे टाइम पर देश को एक साथ खड़ा होना चाहिए इन सब के बीच में आप अपना फाइदा ढून रहे हैं और उसी वज़े से मेरा नाम के सब में खीच रहे हैं जो इंसान ऐसा कर सकता है वो मेरे हिसाब से एक बहुत ही डेंजरेस आदमी है और वो किसी भी हद तक का जा सकता है हमारा नाम खराब करने के लिए आप अगर गूगल सर्च करते हैं तो इनके नाम की तो आपको खुद बाखुद पता चल जाएगा कि एक इतने डेंजरेस इंसान है मैं उनसे और सबसे यही कहना चाहूँगा यह जो अभी करोना का प्राब्लम है वो बहुत ही बड़ा है यह लॉयर से भी और मुझ से भी और यह प्राब्लम हम साथ डड़ कर मुकाबला करेंगे यह छुटी-छुटी लड़ाई हैं हमें कहीं न ले जाने वाली हम सारे इंडियन्स हैं और हमें इंडिया को इस लड़ाई से जिताना है तो ग्याईब आप जैसा आप लोग मेरा साथ दे रहते हैं संडे को नौ बजे सारी लाइट्स बन करके, कैंडल लेकर मैं अपनी बैलकनी में खड़ा हूँगा, आप सब भी कैंडल और टॉचेस के साथ में खड़े रहिएगा और देश का साथ दीजेगा, हमें ये ख्याल जरूर रखना है कि हम सुशल डिस्टंसिंग को स्ट्रिक्ली फॉलो कर रहे हैं और किसी भी तरह की गैधरिंग को अवाइट कर रहे हैं, जाहिए!